बेड़ हमेशा अपने लीडर को फॉलो करती है अपने आगे चलने वाले को उसे नहीं पता होता कि वो कहां जा रही है वो हमेशा बिना सोचे समझे बिना जाने सर जुकाए चलती रहती है चाहे उसे काटने के लिए ही क्यों न ले जाया जा रहा हो आप चाहे उसे सलाटर होस भी ले जाओ वो चलती जाएगी वो चाहे मर ही क्यों न जाए कुछ भी हो जाए वो हमेशा फॉलो करती है क्योंके वो नहीं जानती के क्यादत किसे कहते हैं वो कभी भी लीड नहीं करती जबके एक लाइन हमेशा लीड करता है वो अपना रास्ता अपना शिकार खुद चुनता है और उसकी वज़े उसका एटिचूड है और यही चीज उसे जंगल का राजा बनाती है वो क्यादत करना जानता है वो जानता है कि यहां हम्मत चाहिए अपना रास्ता खुद चुनने की हम्मत यहां ताकत चाहिए डड़ कर खड़े रहने और अपनी जिन्दगी की जंग लड़ने के लिए चाहे सब आपका साथ छोड़ जाए चाहे कोई भी आपके साथ ना रह फिर भी आखरी दम तक लड़ने की हम्मत एक लॉइन जंगल के जानवरों में सबसे लंबा नहीं होता ना ही वो साइज में सबसे बड़ा होता है और ना ही वजन में सबसे जादा होता है और ना ही वो सबसे जादा स्मार्ट और जहीन होता है फिर भी जब वो सामने आता है तो सब जानवर जान बचाने के लिए भाग जाते हैं उसकी वज़े उसका एटिचूड है लाइन एटिचूड एटिचूड उस चीज का नाम है जो तुम अपने बारे में सोचते हो जो तुम करते हो और जो तुम अपने आप में महसूस करते हो जो तुम्हारा खुद पर यकीन है जो तुम्हारा बिलीफ है बिलीफ में इतनी ताकत होती है कि ये एक हाथी को बकरी की तरह सोचने पर मजबूर कर देता है ये एक ताकतवर हाथी को शेर से डरने पर मजबूर करनेता है ये एटिचूडी ही है जो बड़े बड़े भारी बरकम और ताकतवर जनवरों को मजबूर करता है कि वो शेर को जंगल का राजा माने, उसकी इज़त करें जैसे लाइन अगर हाथी को देखता है तो सबसे पहली चीज़, पहला लफज उसके जहन में जो आता है वो है लंच, मैं इसे खा सकता हूँ और ये चीज़ शेर के अंदर बहादरी पैदा करती है जबके हाथी चाहे शेर से जितना मर्जी, बड़ा, ताकतवर और जहीन हो शेर को देखकर पहली चीज़, पहला खयाल उसके जहन में यहीं आता है कि ये मुझे खा सकता है और ये चीज़ हाथी के अंदर डर पैदा करती है क्योंकि ये मैटर नहीं करता कि आप कितने बड़े हैं, कितने मसबूत, ताकतवर और जहीन हैं आपके पास कितनी डिगरियां हैं मैटर ये करता है कि आपका खुद पर यकीन कितना है आप अपने बारे में क्या सोचते हैं आपका बिलीफ आपका एटिचूट ही आपको छोटा या बड़ा बनाता है आपका एटिचूट ही आपको जिन्दगी में आगे बढ़ने में मदद करता है आपको सहारा देता है जब भी आप गरने लगते हों जिनका लॉइन एटीचूड होता है वो इज़त ढूंडते नहीं इज़त करवाना जानते हैं वो जानते हैं कि उन्हें कौन सा रास्ता चुनना है वो अपनी ताकत को पहचानते हैं वो जानते हैं कि उनके लिए सही क्या है चाहे कोई भी उन पर यकीन ना करे वो अपने दिल के आवाज सुनते है अपनी जिन्दगी शेर की तरह गुजारनी है या भेड की तरह फैसला आपने ही करना है एक लॉइन की तरह लीड करना है और जिन्दगी को अपनी मर्जी से गुजारना है या एक भेड की तरह फालो करना है लोगों की राय को लोगों के फैसलों को और लोगों की मर्जी के हिसाब से जिन्दगी गजाती है जिन्दगी में वो बनना है जो लोग चाहते हैं या वो बनना है जो आप चाहते हैं जो आपके दिल की आवास है हमेशा याद रखना कि ये एहम नहीं कि कोई आपके बारे में क्या सोचता है एहम ये है कि आप अपने बारे में क्या सोचते हैं